हेलो बच्चों, चलिए आज आपकी जो हिंदी की व्याकरण की किताब है, मानवी हिंदी व्याकरण एवं रचना, उसका पहला अध्याय आज हम पढ़ते हैं। तो आपका पहला अध्याय है भाषा और व्याकरण, लैंग्वेज एंड GRAMMAR, ठीक है। तो भाषा भावों और विचारों को दूसरों तक पहुँचाने का माध्यम है। हम अपनी बात जब दूसरों से करते हैं तो कुछ ध्वनियों, संकेतों के द्वारा बात को सहज रूप में प्रस्तुत करते हैं। कभी मुँह पर अंगुली रखकर चुप होने का संकेत करते हैं, कभी हाथों से खाने या पीने का अभिनय कर अपने भूखे या प्यासे होने का संकेत करते हैं। लेकिन सभी बातें संकेतों के माध्यम से नहीं की जा सकती, उसके लिए भाषा का सहारा लेना आवश्यक है। जैसे यह चित्र देखिए, कक्षा में अध्यापिका द्वारा पढ़ाया जाना। ये चित्र देखिए, नेताजी द्वारा सभा को संबोधित करना। और ये आखिरी चित्र है, दुकानदार से सामान खरीदना। तो भाषा भावों व विचारों के आदान प्रदान का माध्यम है। भाषा के रूप, भाषा के कितने रूप हैं, ठीक है। तो भाषा के दो रूप हैं, एक है मौखिक और दूसरा है लिखित रूप। मौखिक रूप किसे कहते हैं? भाषा अपने मूल रूप में मौखिक ही है। मौखिक भाषा सर्वप्रथम जानी समझी जाती है। मौखिक मतलब जो मुख से बोला जाता है, ठीक है, तो उसे हम मौखिक कहते हैं। शिशु अपने माता-पिता एवं घर के मौखिक भाषा को सीखता है। मानव ने भी सभ्यता की शुरुआत में मौखिक भाषा को ही जाना होगा। धीरे-धीरे उन्होंने चित्र रूप में, फिर लिखने के रूप में भाषा को अपनाया होगा। मौखिक भाषा के अनेक रूप हैं, जैसे कि रेडियो, टीवी, भाषण, वाद विवाद आदि। तो देखिए, ये वाद विवाद विवाद मतलब कि आपस में बात करना, ठीक है। तो ये जो है ये भी मौखिक रूप है भाषा का। तो लिखित रूप किसे कहते हैं, ठीक है। तो भाषा का लिखित रूप काफ़ी समय बाद विकसित हुआ होगा। मानव ने दूर दराज के क्षेत्रों में अपनी बात पहुँचाने के लिए लिखित भाषा की आवश्यकता को जाना होगा, तब ध्वनि आदि को लिखना सीखा होगा। आज लिखित भाषा के कई रूप मिलते हैं, समाचार पत्र, ईमेल, विज्ञापन, रिपोर्ट, प्र-, प्रतिवेदन आदि।
तो ये है समाचार पत्र या न्यूज़पेपर, ठीक है। तो ये है भाषा का लिखित रूप जिसे हम पढ़कर समझते हैं। और ये जो मौखिक रूप है, उसे हम सुनकर या बोलकर समझते हैं, एक दूसरे की मन की भाव को समझते हैं मौखिक रूप से। लेकिन लिखित रूप क्या है? भाषा, हम भाषा को हम पढ़ते हैं, ठीक है, पढ़कर उसे हम समझते हैं, ये है लिखित रूप। तो अन्य भाषाएँ भी हैं, जैसे कि प्रत्येक देश की अपनी भाषा होती है, जो देश के निवासियों द्वारा बोली व समझी जाती है। भाषा अपने क्षेत्र के संस्कारों को भी दर्शाती है। चीन में चीनी, जापान में जापानी, फ्रांस में फ्रेंच, ब्रिटेन में अंग्रेजी तथा जर्मनी में जर्मन भाषा बोली जाती है। भारत में भी अनेक भाषाएँ बोली जाती हैं। उर्दू, मराठी, मलयालम, तमिल, तेलुगु आदि भारत में बोली जाने वाली भाषाएँ हैं। हिंदी का प्रयोग पूरे भारत में किया जाता है, इसलिए इसे संपर्क भाषा कहते हैं। प्रत्येक देश की अपनी राष्ट्रभाषा होती है और हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, ठीक है। तो प्रत्येक भाषा की अपनी लिपि होती है। लिपि का अर्थ है लिखने का ढंग। लिपि का क्या अर्थ है? लिपि का अर्थ है लिखने का ढंग। तो हिंदी की लिपि देवनागरी है। देवनागरी लिपि बाएँ से दाएँ दाएँ की ओर लिखी जाती है, जबकि उर्दू की लिपि अरबी, फारसी दाएँ से बाएँ की ओर लिखी जाती है। आइए अन्य भाषाएँ और उनकी लिपियाँ देखें। तो देखिए, भाषा अंग्रेजी की जो लिपि है वो है रोमन, संस्कृत की जो है वो देवनागरी, गुजराती की जो है वो उसका जो लिपि है वो है देवनागरी, पंजाबी भाषा की जो लिपि है वो है गुरुमुखी, जर्म, जर्मन की है रोमन और बंगाली की है बांग्ला। ठीक है? तो हर भाषा को लिखने के लिए उसके तरीके अलग होते हैं, उसको लिपि लिपि कहा जाता है और प्रत्येक भाषा के अलग अलग लिपियाँ होती हैं। तो आगे हम व्याकरण पढ़ेंगे। तो।